हाय गाइस, मैं हूं अजय कंबोज और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपने आपको अगर Franchisee Distributor marketing करनी है, pharmaceutical company के बारे में क्या जानना चाहिए, क्या आपको पता होना चाहिए और जो Franchisee Distributors क्या चाहते हैं, क्या उनकी साइकोलॉजी होती है थोड़ी बहुत, वो हम जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो में। जो मेन टॉपिक यहाँ पे हम कवर करने जा रहे हैं वो यही है कि हमें अपनी pharmaceutical company जहाँ पे हम काम करते हैं उसके बारे में, Franchisee Distributor के बारे में क्या चीज़ें हमें पता होनी चाहिए और कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो हमें अपनी pharmaceutical company के बारे में पता होनी चाहिए, वो स्पेसिफिकली एक अलग सेक्शन में बात करेंगे। और वो कौन सी चीज़ें हमें जो हमारा prospect होगा, जो प्रपोज कस्टमर हो सकता है, जो Franchisee Distributor हो सकता है, कि उसके बारे में क्या पता होना चाहिए या क्या हमें पता करने की कोशिश करनी चाहिए, वही टॉपिक हम यहाँ पे कवर करेंगे। पिछले वीडियो में हमने कवर किया था कि pharma franchise क्या होती है, pharma franchise model क्या होता है, क्या Benefits होते हैं, क्या Profitability Ratio रहती है। तो यहाँ पे आपके मेरे को लगता है कि वो सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुके हैं। तो हम अब अपने इस नए स्टेप की तरफ बढ़ते हैं। जब भी हम फ्रेंचाइजी देने जाते हैं किसी कंपनी की फ्रेंचाइजी के लिए, हम किसी prospect से बात करते हैं। prospect का हमारा यहाँ पे मतलब वो पर्सन है जिसको हम फ्रेंचाइजी ऑफर कर रहे हैं या जो हमारे पास आया है फ्रेंचाइजी लेने के लिए। तो अपनी कंपनी को जानने ना, आप अपनी कंपनी के प्रोडक्ट के बारे में कितना जानते हैं, रेट्स के बारे में कितना जानते हैं, आपको नॉलेज कितनी है, वो बहुत डिपेंड करता है फाइनलाइज करने में डील्स। क्योंकि जितने आपके क्वेश्चन आपसे क्लाइंट करेगा, कितना फ्रिक्वेंटली और कितना अच्छी तरह आप उनका आंसर कर पाते हो, उसके डाउट को क्लियर कर पाते हो, वो उसका कॉन्फिडेंस आप जीत पाते हो, वो कहीं ना कहीं आपको इसमें मदद करेगा कि वो जो prospect है वो आपके क्लाइंट में कन्वर्ट होता है या नहीं होता है। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आपको अपनी कंपनी के बारे में, अपने प्रोडक्ट के बारे में, रेंज के बारे में, pharmaceutical industry के बारे में जानना ज़रूरी होता है। जितनी ज़्यादा आपको नॉलेज होगी अपनी कंपनी के बारे में, अपने स्ट्रेंथ के बारे में, कंपनी के अपने जो प्रोडक्ट की स्ट्रेंथ है, जो वीकनेस है, कंपटीशन के बारे में, और जितना आपको प्रोस्पेक्ट्स के बारे में पता होगा वो उतना ही ज़्यादा आपको कॉन्फिडेंस देगा और उसकी उतनी ही अच्छी तरह आप डेप्ट को क्लियरिफाई कर पाएंगे। कंपनी के बारे में कुछ जनरल चीज़ें होती है कि कितनी पुरानी है, क्या नाम है, क्या प्रोडक्ट के नेम है, कितने प्रोडक्ट है, कौन डायरेक्टर्स हैं, किस तरह चलती है, कुछ जनरल चीज़ें तो हमें पता होती है। इसके अलावा कुछ टेक्निकल एस्पेक्ट भी होते हैं जो कंपनी के बारे में या प्रोडक्ट के बारे में जो हमें पता होना चाहिए, वो भी काफ़ी डिफ्रेंशिएट पैदा कर देता है कि कोई फ्रेंचाइजी पार्टनर हमारे साथ जुड़ेगा या नहीं जुड़ेगा। सबसे पहले तो हमें ये जान लेना ज़रूरी है कि जितनी भी क्वेरी हमारे पास आती है वो सभी कन्वर्ट नहीं होगी, लेकिन ये हम पे डिपेंड करता है कि हम उनमें से कितनी कन्वर्ट कर पाते हैं। ज़्यादातर अगर हम परसेंटेज वाइज बात करते हैं तो हम दो या तीन परसेंट या चार परसेंट, मैक्सिमम पाँच परसेंट मानते हैं कि जितनी क्वेरीज हमारे पास आती है वो कर, बाकी ज़्यादा भी हो सकती है, कम भी हो सकती है, वो आपकी एबिलिटी पे डिपेंड करती है। इसीलिए इस कोर्स का पर्पज़ है कि थोड़ा सा आप अगर जितनी ज़्यादा नॉलेज गेन करेंगे अपनी कंपनी के बारे में, जितना साइकोलॉजी समझने की कोशिश करेंगे Franchisee Distributor का, उतना ही जो आपका परसेंटेज है वो बढ़ता जाएगा, उतनी ही आपकी सेल बढ़ती जाएगी।
जब भी Franchisee Distributor को फाइनलाइजिंग की बात आती है तो वो कहीं ना कहीं फ्रेंचाइजी जो आपका prospect है उस पर ज़्यादा निर्भर करता है एज कंपेयर टू कंपनी के, क्योंकि वो उस पर डिपेंड करता है कि वो किस प्रोडक्ट रेंज पे काम करना चाहता है, क्या प्रोडक्ट रेंज में उसकी स्पेशलाइजेशन है, किस स्पेशलाइजेशन के डॉक्टर्स पे उसने काम किया है अपनी प्रोफेशनल लाइफ के थ्रू। उसके अलावा उसको किस प्राइस चाहिए, क्या एमआरपी चाहिए, वो आपके पास है या नहीं है। उसके अलावा और भी बहुत सारे फैक्टर होते हैं जिन पे डिपेंड करता है कि फ्रेंचाइजी कोई जो prospect है वो आपकी फ्रेंचाइजी में कन्वर्ट होगा या नहीं होगा। हर हर जो prospect होता है आपका, जो Franchisee Distributor आप बनाने जा रहे हैं, उनके एक ब्रेक थ्रू पॉइंट होते हैं जहाँ पे वो आपको फाइनलाइज कर लेता है। कभी कभी कुछ पर्सनस को केवल ये चाहिए होता है कि वो प्रोडक्ट के लिए ही देख रहे होते हैं, उनको प्रोडक्ट नहीं मिल रहा होता, और अगर उनको प्रोडक्ट मिल जाता है तो वो आपको फाइनलाइज कर देते हैं। कुछ बंदे रेट्स के लिए, नेगोशिएशन के लिए भागते हैं कि उनको मतलब जितना ज़्यादा वो रेट्स कम से कम ले पाए तो वहाँ पे फाइनल करते हैं। तो ये आप पे है कि आप कैसे रिकॉग्नाइज करते हैं कि जो prospect है उसको कैसे आप फाइनलाइज कर सकते हो, कहाँ पे उसका ब्रेक थ्रू पॉइंट है। नहीं, जो आपकी कंपनी की टर्म एंड कंडीशन है उसके अंदर रहते रहते ही आपको वो करना है। आपको लगता है कि आप इससे ज़्यादा कम रेट नहीं दे सकते, वो ऐसे ही रेट मांग रहा है जो रीजनेबल नहीं है, आप नहीं दे सकते, तो उसके बाद आपको कन्विंस करने की कोशिश करनी है, आपको पहचानना है और अपने रेट्स रखने हैं जो फाइनल आप उनको दे सकते हो, नहीं दे सकते हो, क्योंकि कुछ कंपनीज की पॉलिसी होती है वो बार्गेनिंग नहीं करती, कुछ की होती है कि उनको सिर्फ फाइनलाइजिंग से मतलब होता है कि जिस रेट से कम से कम रेट पे आपको अगर आ, आप कम से कम रेट पे दे सकते, तो वो आपको सब कुछ पता होना चाहिए। आपको वहाँ पे समझने की कोशिश करनी है कि जो prospect आपके सामने है उसको किस तरह हैंडल करना है। आज के टाइम में बहुत ज़्यादा कंपनीज है, फार्मा कंपनीज है जो फ्रेंचाइजी बेसिस पे अवेलेबल कराती है प्रोडक्ट। तो ये अगर कोई पर्सन को कोई भी Franchisee Company चाहिए तो उसको नेट पे इजीली बहुत ज़्यादा कंपनी मिल जाएगी। तो ये थोड़ा सा डिफिकल्ट कर देती है क्योंकि एक जो पर्सन है, prospect है, उसके पास बहुत सारे ऑप्शन होते हैं। अगर आप किसी बी टू बी पे डाल देते हो तो बहुत सारी कंपनियों को वो फॉरवर्ड कर देते हैं, तो वहाँ से पर्सन को बहुत सारे मतलब स्पैमिंग भी आनी शुरू हो जाती है। दिन में दस दस पंद्रह पंद्रह अलग अलग कंपनियों के फ़ोन आने शुरू हो जाते हैं। तो वो ये चीज़ें बहुत डिफ़िकल्ट कर देती है। लेकिन अगर आप चीज़ों को अच्छी तरह समझते हैं, आप में कॉन्फिडेंट है, आपको पता है कि आप क्या ऑफ़र कर रहे हैं, आप में पूरा अपनी जगह आप में पूरा कॉन्फिडेंस है, तो वो बहुत ही डिफरेंस पैदा कर देता है फाइनलाइजिंग में। क्योंकि कुछ पर्सन इसीलिए फाइनलाइज नहीं कर पाते, ना तो वो अपनी कंपनी के बारे में जानते हैं, ना वो ये जानते हैं कि डिस्ट्रीब्यूटर को क्या चाहिए। बस उनको ये मतलब होता है कि उन्होंने लिस्ट भेज दी, वो बार बार फॉलोअप कर रहे हैं, आपको।
फ्रेंचाइजी चाहिए या नहीं चाहिए। तो आपकी नॉलेज पे भी सामने वाले पर्सन से जब आप बात करते हो, वो आपकी नॉलेज को भी कहीं ना कहीं आपके कॉन्फिडेंस को, आपके नॉलेज को, आपके बात करने के तरीके पे भी काफ़ी डिपेंड करता है कि आप उसको फाइनलाइज कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं। अब बात करते हैं वो कौन-कौन सी चीज़ें होनी चाहिए जो आपको अपनी pharmaceutical company के बारे में जाननी चाहिए। सबसे पहले तो आपको जो कंपनी की पॉलिसी है उसके बारे में कंप्लीट नॉलेज होनी चाहिए, उसकी क्या पेमेंट टर्म कंडीशन है, आपके रेट नेगोशिएबल है या नहीं है, आपके जो रेट्स है वो इंक्लूसिव जीएसटी है, इंक्लूसिव फ्रेट है या नहीं है, फ्रेट कौन बियर करेगा, तो ये चीज़ें आपको जानना ज़रूरी है। इसके अलावा किस तरह की प्रोडक्ट रेंज पे आप काम करते हो, आपके पास जनरल है, आप किसी स्पेशलिटी पे काम करते हो, पेडियाट्रिक रेंज भी है आपके पास या नहीं है, डर्मा के प्रोडक्ट, साइकेट्रिक, एंटी हाइपरटेंसिव, डायबिटिक या किसी भी स्पेशलिटी के क्रिटिकल केयर के प्रोडक्ट आपके पास है या नहीं है, आपके कौन से प्रोडक्ट ज़्यादा चलते हैं, कहाँ पे कंपनी का स्ट्रॉन्ग होल्ड है, किस सेगमेंट में आप ज़्यादा अच्छी तरह काम कर रहे हैं, ऐसे कौन-कौन से प्रोडक्ट है जो अभी पाइपलाइन में है या कंपनी जल्दी ही लॉन्च करने वाली है, उनकी नॉलेज होना भी बहुत ज़रूरी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ एक और होती है कि आपको ये नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है कि कौन-कौन से एरिया आपके कवर्ड है और कौन से वैकेंट है, आसपास के एरियाज की आपको नॉलेज होना, जियोग्राफी की आपको नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उससे आपको इन्फिल्ट्रेशन में, क्योंकि कुछ क्वेरीज केवल इसीलिए आते हैं जहाँ पे आपके कोई डिस्ट्रीब्यूटर अच्छा काम कर रहे हैं, तो वहाँ पे कुछ लोग इन्फिल्ट्रेट करने के लिए क्वेरी डाल देते हैं, कुछ लोग रेट को कंफर्म करने के लिए क्वेरी डाल देते हैं। तो आपको ये कंप्लीट नॉलेज होना ज़रूरी है कि आसपास ज्योग्राफी की, आपको किसी प्लेस की, इंडिया की, एटलीस्ट इंडिया के प्लेसेस की और उनके नियर बाई डिस्ट्रिक्ट्स की आपको नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, वो भी काफ़ी रहता है। पैकेजिंग की नॉलेज होना आपको बड़ा ज़रूरी है, किस किस तरह की अलग-अलग पैकेजिंग आपके पास है और अलग-अलग तरह के प्रोडक्ट आपके पास है, सॉफ्ट जेल है, लिक्विड में है, ऑइंटमेंट है, क्रीम है, किस किस तरह की पैकिंग आप आगे अवेलेबल कराने जा रहे हैं और कौन अलग-अलग तरह की इस तरह की नॉलेज होना भी आपको ज़रूरी है। आपको इन चीज़ों का भी पता होना चाहिए कि कौन से ऐसे प्रोडक्ट है जो यूनिक है, जिन पे आपको कंसंट्रेट करना है, जो बहुत ही कम कंपनीज के पास आते हैं। अब बात करते हैं कि वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो आपको अपने prospect के बारे में पता होनी चाहिए या कोशिश करनी चाहिए आपको जानने की। सबसे पहले तो ये prospect क्या ढूंढ रहा है, उसको प्रोडक्ट चाहिए या प्राइसेस चाहिए, क्योंकि क्या होता है कि कुछ फ्रेंचाइजी पार्टीज Distributors को क्या होता है कि अर्जेंट नीड होती है प्रोडक्ट की और वो चाहता है कि जितनी जल्दी मैं प्रोडक्ट को फाइनलाइज करके मैं स्टार्ट कर सकता हूँ काम। कुछ पर्सन के पास क्या होता है कि वो नेगोशिएट करना चाहते हैं, वो मिनिमम से मिनिमम रेट्स पे ज़्यादा से ज़्यादा ऑफर्स पे आना चाहते हैं। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि जो सामने वाला prospect है वो क्या चाहता है आपसे। आपको ये जानने की कोशिश करनी है कि जो prospect है उसका प्रोफेशनल बैकग्राउंड क्या है, एक्सपीरियंस क्या है, वो फार्मास्यूटिकल डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस में है या सेल्स में है, वो उसको कोई एक्सपीरियंस है या मैनेजर है, अगर सेल्स में तो किस पोजीशन पे है, डिस्ट्रीब्यूशन में है किस पोजीशन पे है या न्यू कमर है, तो ये जानना आपके लिए ज़रूरी है। आपको ये भी जानने की कोशिश करनी चाहिए कि जो prospect है आपका वो अभी बिजनेस शुरू करना चाहता है या उसका फ्यूचर प्लान है, वो मंथ के बाद करना चाहता है, पंद्रह दिन के बाद करना चाहता है, तो ये भी जानना ज़रूरी है। उसके बाद आपको ये जानने की कोशिश करनी है कि जो आपका prospect है वो पहले किसी फ्रेंचाइजी कंपनी के साथ काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, या वो नया है अभी डिस्ट्रीब्यूशन में, वो आप उसी पोर्शन में जान लेंगे। क्योंकि कभी क्या होता है कि अगर कोई फार्मा डिस्ट्रीब्यूटर है, डिस्ट्रीब्यूशन चैनल में है, तो हो सकता है उसके पास पहले भी एक या दो कंपनी फ्रेंचाइजी बेसिस पे उसके पास है, या जो सेल्स प्रोफेशनल्स होते हैं उनके पास भी एक कंपनी पहले चल रही होती है, वो एडिशन करना चाहते हैं एज ए डिवीजन या कुछ इस तरह का भी आपको जानने की कोशिश करनी चाहिए कि अभी आप उसने अभी शुरू करना है या वो अभी ऑलरेडी काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, क्योंकि ये भी डिसाइड करने में काफ़ी आपके लिए आसान हो जाता है कि वो इनिशियली आपको कितनी सेल दे सकता है या नहीं दे सकता है, क्योंकि न्यू कमर्स इतनी जल्दी आपको सेल नहीं दे पाएंगे। लेकिन अगर उसके पास अभी स्कोप है, वो कंपनी ऐड करना सोच रहा है, तो हो सकता है कि वो स्टार्टिंग में भी आपको अच्छी सेल दे दे। अगर आपका prospect किसी ऑलरेडी किसी फ्रेंचाइजी कंपनी के साथ जुड़ा है तो आपको प्रेशराइज नहीं करना है कि वो कितनी सेल देता है। वैसे तो ज़्यादातर लोग ये आपको बताएंगे नहीं, सही बताएंगे नहीं, वो बढ़ा चढ़ा के ही बताएंगे कि वो दूसरी कंपनी का इतना टर्नओवर है, वो सर्कल में देता है, इतना वो सेल करता है। लेकिन फिर भी थोड़ा थोड़ा बातों में आपको जानने की कोशिश करनी चाहिए, जिससे आपको आइडिया हो जाएगा थोड़ा सा कि जो आपका prospect है उसमें पोटेंशियल है या नहीं है। आपको नॉलेज होना सेल्स में गेम चेंजर का काम करती है। अगर आपको नॉलेज है, मैंने अपने एक्सपीरियंस से देखा है, जाना है कि जितना कॉन्फिडेंस टाइम के साथ हमारे में आता गया है, उतना ही हमारी जो कन्वर्जन रेशो है वो बढ़ती जाती है। स्टार्टिंग में जब एक न्यू कमर हमने भी ज्वाइन किया था तो इतनी अच्छी कन्वर्जन रेशो नहीं थी, लोग हमसे बात करना नहीं पसंद करते थे। अब एटलीस्ट चाहे हमसे कोई क्वेरी फाइनल होती है नहीं होती है, लेकिन वो ऑलमोस्ट फिर भी टच में रहती है, क्योंकि उसको लगता है कि उसको कोई नॉलेज चाहिए, एटलीस्ट उसको फार्मा सेल से जुड़ी हुई या किसी भी तरह की जो नॉलेज चाहिए तो वो पूछते रहते हैं, चाहे हमारे साथ एसोसिएट है या नहीं है। तो आपको नॉलेज होना बड़ा ज़रूरी है अपनी कंपनी के बारे में, कोई कौन कौन सी नई सेल्स टेक्निक आ रही है, किस तरह आप नए लीड जनरेट कर सकते हो, क्या वुमेन साइकोलॉजी होती है। मेनली सेल्स में साइकोलॉजी का बहुत बड़ा रोल होता है। ये चीज़ ऐसी होती है जिसको बहुत कम, ये अंडर एस्टिमेटेड चीज़ होती है, अंडर रेटेड चीज़ होती है साइकोलॉजी। लेकिन अगर आपको अच्छे सेल्स में कामयाब होना है, मार्केट में, मार्केटिंग में करना है, तो आपको वुमेन साइकोलॉजी समझना बहुत ज़रूरी है।
हम अपने pharma franchise कोर्स को जो हमने शुरू किया हुआ है, जिसका एक चैप्टर हम यहाँ पे कंप्लीट कर रहे हैं, तो इसमें आगे हम यही जानेंगे कि pharmaceutical industry के बारे में आगे हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि कैसे आपको आइडेंटिफिकेशन करनी है prospect की, कौन-कौन सी अप्रोचिंग टेक्निक हो सकती है कस्टमर तक पहुँचने की। तो ये हम अपने सेल्स प्रोसेस वाले पार्ट में कंप्लीट करेंगे। उम्मीद करेंगे कि ये इंफॉर्मेशन आपके लिए यूजफुल रही है। Thanks for watching.